सो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको याद ही हुआ कि हम लोग थर्मिस्टर्स के बारे में पढ़ चुके हैं, यानी कि ऐसा रजिस्टर जो थर्मल एनर्जी के अकॉर्डिंग अपना रेजिस्टेंस चेंज करता है, यानी कि आप अगर टेम्परेचर बढ़ाते हो तो उसका रेजिस्टेंस भी बढ़ता है। अब ऐसे कई तरीके के resistors होते हैं जैसे कि potentiometer, rheostat, carbon resistors etcetera etcetera, और इन सभी resistors की अपनी अपनी वैल्यूज भी होती हैं। तो ऐसे resistors का जो सिंबल होता है वो कुछ इस तरीके से होता है और इसकी यूनिट ओम होती है, ओ एच एम, क्योंकि ओम नाम के साइंटिस्ट ने यह बताया था कि जब करंट फ्लो होता है तो बीच में कुछ बाधा आती है, कुछ रुकावट आती है, जिसको हम रेजिस्टेंस कहते हैं, जिसकी वजह से जितना करंट हम लोग एक सिरे से छोड़ते हैं उतना करंट दूसरे सिरे तक पहुंचता नहीं है, कुछ हिस्सा रेजिस्टेंस की वजह से नष्ट हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो अब सवाल ये उठता है कि क्या इन resistors का यूज हम लोग अपने बेनिफिट के लिए कर सकते हैं? तो मैं कहूंगा बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे कि इस वायर के ऊपर चढ़ा हुआ कवर एक रजिस्टर की तरह काम कर रहा है, जिसकी वजह से मैं इस वायर को पकड़ सकता हूं। तो बिल्कुल ऐसे ही अपने फेवरेबल रिजल्ट्स के लिए हम लोग अलग अलग वैल्यू के resistors को कॉम्बिनेशंस में फिट करते हैं। ये कॉम्बिनेशंस दो तरीके के होते हैं, जिसमें से पहला कॉम्बिनेशन हम लोग आज पढ़ने वाले हैं जो कि है series combination of resistors. Hindi में इसे श्रेणीक्रम संयोजन कहा जाता है। इसमें resistors कुछ इस तरीके से कनेक्टेड होते हैं। यहाँ आप देख सकते हो कि resistors का एक एंड दूसरे रजिस्टर के पहले एंड से जुड़ा हुआ है और वहीं दूसरे वाले का दूसरा एंड तीसरे वाले के पहले एंड से जुड़ा हुआ है, और यहाँ दो पॉइंट ए और बी है जो कि सीधे सीधे लोड से जुड़ रहे हैं। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि सोर्स से जो करंट निकलेगा आई, वो यहाँ आर वन से होके गुजरेगा, फिर are to से होके गुजरेगा, फिर आर थ्री से होके गुजरेगा, यानी कि एक एक करके जाएगा। इस वजह से करंट की वैल्यू बिल्कुल भी चेंज नहीं होगी, यानी कि जो करंट इस आर वन में से निकला है वही are to में से निकलेगा, जो are to में से निकला है वही आर थ्री में से भी निकलेगा। वहीं जो इस लोड या फिर सोर्स का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो वी है, और जो वी है पोटेंशियल एनर्जी वो आर वन में बटेगी, are to में बटेगी, आर थ्री में बटेगी। यहाँ पर R one, R two, R three तीन रेजिस्टेंस हो जाते हैं। पोटेंशियल एनर्जी V one, V two, V three में बढ़ जाती है, सिर्फ सेम रहेगी तो सिर्फ एक ही चीज वो है करंट, जो कि ए से निकलेगी और बी तक पहुंचेगी। अब अगर मैं आपसे कहूं कि मैंने आर वन को तो ऐसे ही रखा है, लेकिन are to और आर थ्री को कुछ इस तरीके से कनेक्ट किया है, तो यहां आप देख सकते हो कि आर वन का एक एंड जाकर के are to के एक एंड से जुड़ रहा है, लेकिन यहां आर थ्री के एक एंड से भी जुड़ रहा है। और आप ये भी देख सकते हो कि आर थ्री के दोनों एंड जाके are to के दोनों एंड से जाके जुड़ रहे हैं। तो डेफिनेटली ये series combination में तो नहीं है। तो अगर आपको कहीं पे भी series combination की पहचान करनी है तो आपको ये देखना है कि रजिस्टर का एक एंड दूसरे रजिस्टर के पहले एंड से जुड़ रहा है, फिर उसी रजिस्टर का दूसरा एंड है वो तीसरे रजिस्टर के पहले एंड से जुड़ रहा है। इस कॉम्बिनेशन के अंदर करंट चेंज नहीं होगा। आगे बहुत से डायग्राम आएंगे, वहां आपको पहचानने का मौका भी मिलेगा। अब यहां हमें करना क्या है, तो देखिए यहां हमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पता करना है, यानी कि इस सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस पता करना है। वो क्यों, हमें पता है कि V is equals to में I R होता है और I is equals to में V upon में R होता है। तो जो टोटल करंट है वो किस पे डिपेंड करता है, इस R पर डिपेंड करता है, यानी कि R equivalent पर। हमें इसका टोटल रेजिस्टेंस पता करना होगा इस सर्किट का, तभी हम इसके करंट को डिफाइन कर पाएंगे। तो देखिए बहुत ही इजी सा है। सबसे पहले तो हम इसका टोटल पोटेंशियल लिखेंगे। टोटल पोटेंशियल है V, जो कि होगा V1 plus V two plus V three, वो इसलिए क्योंकि तीनों resistors के अंदर V1, V2, V3 potential energy खर्च हुई है। V की वैल्यू क्या होगी? I R, यहाँ पे R जो होगा वो इक्विवेलेंट होगा, ठीक है, इक्विवेलेंट हमें पता करना है। यहाँ पे V1 की वैल्यू क्या होगी? देखिए I तो चेंज नहीं होगा, I तो ऐसे ही रहेगा और रजिस्टर है R1, तो I R1 plus I R two plus I R three, यानी कि तीनों रजिस्टर से सेम करंट निकला है इसलिए I की वैल्यू चेंज नहीं होगी, ठीक है। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर I common आ रहा है, तो I R equivalent is equal to मैं I common ले लिया तो R one plus R two plus R three, I से I cancel out हो गया तो R equivalent is equal to में R one plus R two plus R three, तो ये आर इक्विवेलेंट की वैल्यू निकल के आती है। यहाँ पे जो ऑब्जर्वेशन निकली है वो ये निकली है, अगर किसी सर्किट के अंदर जो resistors है वो series combination में लगे हों तो total resistance of the circuit बढ़ जाता है, यानी कि तीनों को हमें जोड़ना पड़ेगा तो ये बढ़ जाएगा अल्टीमेटली। तो अगर आपसे कोई कहता है कि कोई सर्किट है जिसमें एन नंबर ऑफ resistors हैं जो कि series combination में लगे हुए हैं, तो टोटल रेजिस्टेंस आपको निकालना है आर इज इक्वल्स टू में R one plus R two plus R three plus N तक जाएगा। तो इसको आप R equivalent is equals to में आर एन लिख सकते हो या फिर एन आर लिख सकते हो। तो ये हो जाता है आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। तो फ्रेंड्स ये हो जाता है series combination of resistance. I hope आपको समझ में आया हो। इसके बाद भी इसके अंदर कोई सवाल या क्वेरी आती है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.